हेलो और वेलकम दोस्तो मेरा नाम है शिभूम और दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले Microsoft की AI और ML free training के बारे में और इस training का link मैं आपको description में provide कर दूँगा और आगे की बात हम computer की screen पर करते हैं तो चलें computer की screen पर दोस्तो जैसे कि मैं पहले भी बता चुका हूँ कि इस website का link मैं आपको description में provide कर दूँगा तो आप वीडियो की description में जाके ये link देख सकते हैं और जैसे ही आप इस link को click करेंगे तो आपको जो window visible है यह same to same window visible रहेगी यहां पर लिखा है कि Microsoft AI Classroom तो Microsoft की जो free AI cleaning है यह इसके date है December 14 से लेकर December 17 तक ठीक है तो starting से अगर हम देखें तो यहां पर यह किस के association में कराया जा रहा है यह NASCOM के association में कराया जा रहा है and it is supported by GitHub तो यह कैसे चलेगा इसका complete roadmap यहां पर given है कि जैसे ही आप इस link को click करेंगे तब आप यहां पर registration के लिए आपको एक link आएगा उस link पर student जो आप लोग है वो register करेंगे then जो हमारे session है इसको आप attend करोगे और session attend जैसे ही आप complete कर लोगे उसके बाद आपको एक email मिलेगा जो की online assessment attend करने के लिए आपको एक link मिलेगा ठीक है उस email में जो link है उसको जब आप access करोगे तब हाँ पर online assessment आपको देना है और उस assessment में in total 30MCU type question होने वाले हैं और उसका passing percentage है 60% अगर आप 60% या उससे above number लेके आते हो then आपको वहाँ पर certificate मिल जाएगा और आप उस certificate को download कर स certificate नहीं मिलेगा but आपके बास chance है कि आप उस assessment को फिर से दे सकते हो ठीक है then ये जो पूरा schedule है ये कब से कब तक होने वाला है ये same चीजे एक week के लिए repeat करने वाली है 6 दिन के लिए starting from Monday Monday से start होगा ये 14 of December से और ये Saturday तक continue रहेगा हर दिन ये schedule same होगा तो किसी भी एक दिन आप आपका जब मन्हू registration करके attend कर लेना 14 से 19 के बीच में और जो topic cover होने वाले है रोज same ही रहेंगे फिर से repeat कर देता हूं जैसे कि यहां पर लिखा भी है the session will be repeated once every day for one week ठीक है please register for any one of the following sessions और register करने के बाद जिस दिन भी आपने register कर रखाया उस दिन time से जाके attend कर लेना because अगर व रहीं कर पाऊंगे session तो इसे topics हैं कि पूरा timing अप गिवन है कि दो वेज़से लेकर साड़े 5 वे तक यह चलेगा और इसमें timing के हिसाब से क्या पढ़ाई जाएगी वह यहां पर mention है आप go through कर सकते हो session के link पर देख सकते हो इस सब कुछ speakers हैं यहां जो आपको इस training में देखन यहां पर highlight करना चाहता हूं वो यह है कि limited seats हैं जैसे मैंने पहले भी बोला है attendance is on first come first serve basis if you are unable to join a session it may have reached the capacity अगर वो capacity fill हो जाती है तो आप उस session को attend नहीं कर पाऊगे तो अगर आपको मन है यह session attend करने का तो timely जिस date पर आपने register करा है attend कर लेना otherwise capacity fill होने के बाद आप आपर session attend नहीं कर पाऊगे तो आज की वीडियो के लिए दोस्तों इतने और वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को subscribe करना इस वीडियो को like करना और अपने दोस्तों के साथ share कर करना because उनको भी इससे benefit हो सकता है and thank you for watching this video have a nice day keep rocking bye bye